Welcome back to Umar Tazkeer YouTube channel, myself Umar Tazkeer. Guys, SEO course के आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अबाउट SPAM Score. गाइस, हम लोग मेजरली जो चीजें समझने वाले हैं वो ये हैं कि आखिर SPAM Score किस तरीके से कैलकुलेट होता है। सबसे पहले मैं ये आपको बता दूं, SPAM Score भी डीएपीए की तरीके से ही एक मेट्रिक है जो कि परसेंटेज में रिप्रेजेंट होती है और इसको भी डेवलप किया हुआ है मॉज ने। फाइन, तो अगर कोई मेट्रिक होती है ना तो उसको कैलकुलेट करने के पीछे कुछ पैरामीटर्स होते हैं। तो आखिर कौन से ऐसे पैरामीटर्स हैं जो SPAM Score बनाते हैं? मतलब SPAM Score अगर पाँच परसेंट है या दस परसेंट है या पंद्रह परसेंट है तो ऐसे कौन से पैरामीटर्स हैं जिनकी वजह से SPAM Score बढ़ता है, या ऐसे कौन से पैरामीटर्स हैं जिनकी वजह से जो SPAM Score है वो घटता है। तो उन पैरामीटर्स को हम लोग डिस्कस करेंगे और क्या SPAM Score रियली इंपॉर्टेंट है हमारे लिए एज SEO पर्सन। अगर केवल मैं सर्च इंजन ऑप्टिमाइजर की बात करूं, आप अगर सर्च इंजन ऑप्टिमाइजर हैं तो आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है SPAM Score, क्योंकि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि अगर आपकी Website का SPAM Score कुछ एक परसेंटेज से ऊपर चला जाता है then there is high probability कि आपकी Website पेनलाइज हो जाए बाय गूगल। बिल्कुल सही बात है, बट इसके लिए सबसे पहले हमें तो यह समझना होगा कि आखिर SPAM Score किस तरीके से कैलकुलेट होता है। मॉज का क्या कहना है कि वो किस तरीके से SPAM Score को कैलकुलेट करके आपको देता है। फाइन, तो मैं आपको सबसे पहले वही चीज क्लियर कर देता हूं यहां पर। देखो, जैसे मान के चलते हैं कि आपकी Website का SPAM Score जो है वो फाइव परसेंट है। अब आप कैसे देखोगे कि आपकी Website का SPAM Score कितना है? भाई मॉज की अगर मेट्रिक है तो मॉज का जो ऑफिशियल टूल होगा, ठीक है, मॉज का जो ऑफिशियल टूल होगा उसके अंदर जाकर आप इस चीज को देख सकते हो। तो वो भी अभी मैं प्रैक्टिकली आपको दिखा दूंगा, उसमें आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो मान के चलते हैं कि अगर किसी भी Website का SPAM Score जो है वो फाइव परसेंट है, तो आखिर ये फाइव परसेंट किस तरीके से कैलकुलेट हुआ और SPAM Score का एक्चुअल मतलब क्या है मॉज की नजर में। तो मॉज कहता है कि हम आपकी Website का SPAM Score उस बेसिस पर देते हैं कम या ज्यादा। मान लेते हैं अगर आपकी Website का SPAM Score ज्यादा है, इसका मतलब आपकी Website के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स या आपकी Website के कुछ फीचर्स, हम लोग यहां पर मान सकते हैं कि आपकी Website के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स या कुछ फीचर्स उन Website से मिलते हैं जो वेबसाइट्स बैन हो चुकी हैं बाय गूगल, या वो वेबसाइट्स जो पेनलाइज हो चुकी हैं बाय गूगल। तो अगर कोई वेबसाइट्स पेनलाइज हो हुई हैं बाय गूगल तो उनके कुछ अपने कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे। मॉज के टूल ने इस चीज को स्टडी किया कि भाई ये वाली Website ना ये पेनलाइज हुई है बाय गूगल, तो आखिर क्या-क्या चीजें थी इस Website में जिसकी वजह से पेनलाइज हुई, या इस Website की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है। फाइन, जैसे मैं आपसे बोलूं कि ये, ये स्टूडेंट जो है ये क्लास का टॉपर है, तो आप कहोगे भाई अगर ये क्लास का टॉपर है ना तो मैं जरा इसकी क्वालिटीज देखता हूं कि क्या-क्या क्वालिटीज है। भाई वो मॉर्निंग में जल्दी उठता है, आठ घंटे पढ़ता है, कोचिंग क्लासेस कर रहा है, वो सारी उसकी क्वालिटीज है। तो आपने देखा कि भाई दूसरा एक बंदा खड़ा हुआ है, उसके अंदर भी इसकी फिफ्टी परसेंट क्वालिटीज हैं।
अगर इस टॉपर की 50% क्वालिटीज इस बंदे के अंदर है तो आप बोलोगे इसके भी प्रोबेबिलिटी है, 30-40% इसकी प्रोबेबिलिटी है कि ये भी टॉपर है। तो गूगल ने जिन वेबसाइट्स को बैन किया उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स को मॉज ने स्टडी किया, बहुत सारे एलिमेंट्स को मॉज ने स्टडी किया और उसके बेसिस पर दूसरी जो वर्ल्ड में वेबसाइट्स हैं उन वेबसाइट्स को कंपेयर किया कि भाई ये बैन वाली वेबसाइट में क्या फीचर थी और आपकी वेबसाइट, मान लेते हैं आपकी वेबसाइट तो आपकी वेबसाइट में क्या फीचर है। तो अगर उसे उन फीचर्स में कुछ ओवरलैपिंग दिखती है कि भाई वो भी वही काम कर रही थी जो बैन वेबसाइट है, आप भी वही काम कर रहे हो, जैसे वो कीवर्ड स्टफिंग कर रही थी आप भी कीवर्ड स्टफिंग कर रहे हो, तो एक सिग्नल मैच हो गया। Then there is high probability कि आपका जो Spam Score है वो इंक्रीज हो जाए। अब यहां पर एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं बोलूंगा, बहुत सारे लोगों का मानना है कि आपकी वेबसाइट का Spam Score केवल इसलिए बढ़ता है क्योंकि आपकी वेबसाइट के जो बैकलिंक्स बने हुए हैं वो स्पैमी वेबसाइट के ऊपर आपकी वेबसाइट के बैकलिंक्स बने हुए हैं। देखो ये भी एक रीजन है, बट यही एक रीजन नहीं है। अकॉर्डिंग टू मॉज डेफिनेशन, अगर मैं यहां पर मॉज की डेफिनेशन आपको दिखाऊं तो यहां पर देखो आप क्लियर लिखा हुआ है, मैं मॉज के ही डॉक्यूमेंट से आपको दिखा रहा हूं। Within link explorer spam score represent the percentage of sites, क्या लिखा हुआ है, percentage of sites with similar features to the site that you are researching. जिस वेबसाइट को आप रिसर्च कर रहे हो उसी जैसी वो वेबसाइट्स जो बैन हो चुकी हैं, ये देखो, which we found to be penalised और बैंड बाय गूगल। तो Spam Score अगर आपकी वेबसाइट का ज्यादा है, इसका सीधा सा मतलब यह है कि आपकी वेबसाइट में वो कैरेक्टरिस्टिक्स ज्यादा हैं जो बैन वाली वेबसाइट्स में मॉज को मिले। अब यहां से एक और क्वेश्चन बन जाता है, सर हमें जब तक ये नहीं पता चलेगा कि बैन वाली वेबसाइट के अंदर कौन-कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स मिले मॉज को और उन कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे हमारी वेबसाइट का जो Spam Score है वो बढ़ रहा है, तो हम जरा ये देख लें कि कौन-कौन से वो रीजंस हैं। तो मॉज ने कहा कि हमने लगभग लगभग ना 27 ऐसे रीजंस जो हैं वो फिगर आउट किए हुए जो हमें बैन वेबसाइट के अंदर मिले, ठीक है, कॉमन थे कि भाई जो बैन वाली वेबसाइट थी उनके अंदर ये 27 जो रीजंस थे या जो 27 फैक्टर्स थे ये कॉमन थे, तो इन्हीं फैक्टर्स के बेसिस पर अब हम आपकी वेबसाइट का जो Spam Score है वो बढ़ाते हैं। उनमें एक फैक्टर ये भी है कि आपकी वेबसाइट को बहुत सारे स्पैमी वेबसाइट से बैकलिंक्स मिल रहे हैं, बट जब हम Spam Score कम करने की बात करते हैं तो हम ये नहीं ध्यान देते हैं कि वो 27 फैक्टर्स कौन से थे जिसके बेसिस पर मॉज ने हमारी वेबसाइट का Spam Score बढ़ाया। बट हम सीधे क्या करते हैं, वो जो हमारे स्पैमी बैकलिंक्स होते हैं उनको डिसअबाउ करते हैं इस एंटिसिपेशन में कि हमारा Spam Score जो है वो घट जाएगा। ये भी एक अच्छी प्रैक्टिस है, ये भी एक अच्छी प्रैक्टिस, बस पता होना चाहिए बाकी के कौन से फीचर्स थे, ठीक है।
बट पता होना चाहिए बाकी के भी कौन से फैक्टर्स थे जिनकी वजह से SPAM Score बढ़ा। तो अकॉर्डिंग टू मॉज, मैं फिर से ये बात कोट कर रहा हूं, अकॉर्डिंग टू मॉज वो बोलता है कि ये 27 फैक्टर्स थे। अब देखो मॉज क्या कह रहा है कि अगर आपकी Website के ऊपर लो नंबर ऑफ पेजेस पाए गए ना, तो भी आपकी Website के पेनलाइज होने के चांसेस ज्यादा है, इसलिए हम आपकी Website का SPAM Score बढ़ा सकते हैं। अब ये कोई रीजन तो बना नहीं, हो सकता है आपकी Website की केवल दो ही पेज हो, तीन ही पेज हो। तो जब मैं इन फैक्टर्स को एनालाइज करता हूं ना, तो मैं कन्विंस नहीं होता हूं पर्सनली कि ये फैक्टर्स अगर SPAM Score हमारी Website का बढ़ा रहे हैं, तो अगर हमारी Website का बहुत ज्यादा भी SPAM Score है, क्योंकि वो इन फैक्टर्स की वजह से, भाई मैंने Facebook पिक्सल नहीं लगाया, ठीक है, मेरा जो यहाँ पर हम और भी देख लेते हैं इस टाइप के फैक्टर्स कि मैंने Facebook पिक्सल नहीं लगा हुआ है, या मेरे में LinkedIn का लिंक नहीं मिला हुआ है, ठीक है, या मेरे में ईमेल एड्रेस नहीं मिला हुआ है, या मेरे में डबल क्लिक नहीं प्रेजेंट है, गूगल टैग मैनेजर नहीं प्रेजेंट है, तो तो मॉज कहता है कि आपके में ये सारी चीजें नहीं प्रेजेंट हैं। हमने ऐसी ही Website देखी है जो बैन हो गई, उनमें भी ये चीजें नहीं प्रेजेंट थी, तो देयर इज हाई चांस कि आपकी Website भी पेनलाइज हो जाए और आपकी Website का जो SPAM Score है वो बढ़ा हुआ दिखता है मॉज के टूल के अंदर। अब आप बताओ कि अगर आपकी Website का SPAM Score इन फैक्टर्स की वजह से आपको बढ़ा हुआ दिख रहा है, तो क्या ये बिल्कुल सॉलिड एक कोई मैट्रिक है? नहीं, है ना। बढ़ी हुई SPAM Score Website के भी पेनलाइज होने के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि ये फैक्टर्स गूगल नहीं कंसीडर करता है पेनलाइज होने के, बट हाँ कुछ फैक्टर्स कंसीडर करता है। जैसे यहां पर अगर हम लोग देखें यूज ऑफ मेटा कीवर्ड्स, आज के टाइम में मेटा कीवर्ड्स नहीं यूज होते, गूगल भी बोलता है, ठीक है, और भी बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है, जैसे पॉइजन वर्ड्स अगर बहुत ज्यादा यूज हो रहे हैं, ठीक है, हाइफन्स का कोई फैक्टर नहीं है, और कोई पुअर अगर बैकलिंक्स वगैरह की स्ट्रैटेजी है, मतलब स्पैमी बैकलिंक्स वगैरह आपकी Website के ऊपर, तो वो कुछ फैक्टर्स हैं। तो कुछ हद तक अगर आपको ये लगता है कि बैकलिंक्स को रिमूव करके हम SPAM Score बढ़ा लेंगे तो ठीक है, बट SPAM Score के बढ़ने का वो ही केवल रीजन नहीं था, वो यहां पर आपको समझ में आ रहा है, ठीक है। तो अगर मैं इनके ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन की बात करूं तो आप यहां पर देखोगे इन्होंने बहुत डिटेल में ये run down of 27 signals दिए हुए हैं। Low number of pages found, TLD correlated with spam domains, मतलब मॉज ने देखा कि वो Website जो पेनलाइज हुई थी उनके टीएलडीज क्या थे, वो ये टीएलडीज थे, जैसे dot download, dot stream, dot win, dot biz, इस टाइप के टीएलडीज थे जो एक्चुअली बैन हुए। तो मॉज को लगा कि ये टीएलडी भी एक फैक्टर हो गया, क्योंकि इस टाइप के टीएलडीज वाली Website ही मेजरली बैन हुई है, तो अगर आपकी Website भी इस टीएलडी में, then there is high probability कि आपकी Website की भी बैन होने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा है, तो आपकी Website का जो SPAM Score है वो थोड़ा सा बढ़ा हुआ दिखाई देगा। तो I believe ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा। एंड then यहाँ पर मैंने कुछ पॉइंटर्स भी लिखे हुए हैं, जैसे अगर आप देखो यहाँ पर कुछ पॉइंटर्स मैंने लिखे हुए हैं। Spam score like DAP is also developed by Moz which is present in link explorer report of Moz, इसको अभी मैं आपको दिखा दूंगा। Google does not follow spam score to understand about the authority of your website, it determines the potential of website to being penalised by Google, ठीक है।
कि गूगल आपकी Website को पेनलाइज करेगा नहीं, इसके पोटेंशियल को बताता है, बट बताता कौन है, मॉज। इसलिए कोई बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और अगर आप डिसअवाउ टूल के थ्रू अपने स्पैमी बैकलिंक्स को रिमूव करोगे then there is high probability कि आपके जो Spam Score है वो इंक्रीज हो जाए। तो ये 27 की फीचर्स जो मैंने अभी आपको बताया। और SPAM Score की अगर ग्रेडिंग की मैं बात करूं, ठीक है, तो 1 से 30% का spam score low spam score है, and this is again according to Moz only. 31 से 60% का मीडियम है और 61 से 100% का हाई SPAM Score होता है। अब अगर हम लोग टूल के अंदर जाकर इस चीज़ को टेस्ट भी कर लें एक बार, जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो ना, मैं मॉज के अंदर लॉगिन हो चुका हूँ। लिंक रिसर्च में हम लोग SPAM Score पे आते हैं और यहाँ पर मैं एक यूआरएल रैंडम सा एंटर कर देता हूँ, indiatimes.com, और मैं एनालाइज करता हूं। तो अगर आप देखोगे तो इसका SPAM Score जो है वो 1% है, फाइन। और यहां पर हमारी Website के ऊपर बैकलिंक्स जिन Website से मिल रहे हैं उनका जो SPAM Score है वो कितना है, तो गाइज यहां पर अगर आप देखो तो 31 से 60% के बीच में, तो 9.2% ऑफ ऐसे डोमेन से हमें बैकलिंक्स मिल रहे हैं जिनका SPAM Score 31 से 60 के बीच में। तो यहां पर अगर आप देखो तो ये 100 SPAM Score वाले सारे आपको यहां पर डोमेन्स दिख रहे हैं जिनसे आपको बैकलिंक्स मिले। तो अगर ये हाई स्पैम वाली Website से अगर आपको बैकलिंक्स मिलेंगे तो आपका भी जो SPAM Score है वो इंक्रीज होगा। बट ये जो 1% का आपका SPAM Score है ये रीजनेबल SPAM Score है, इसमें कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बट वैसे भी हमें ये जो हमारे इनबाउंड लिंक्स हैं, जो हमें बैकलिंक्स मिले हुए हैं बेसिकली, अगर हमें ये स्पैमी Website से मिले तो हमें इन्हें डिसअवाउ कर देना चाहिए। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर आप इसको सेलेक्ट कर लें सारे को और इसको एक्सपोर्ट कर लें सीएसवी फॉर्मेट में। जैसे मैं यहाँ पर एक्सपोर्ट करके दिखा देता हूँ एक बार आपको। तो इसकी डेटा को आप एक्सपोर्ट कर लें यहाँ पर, ठीक है, जैसे ये आप देख रहे हैं, तो ये सीएसवी में एक्सपोर्ट हो जाएगा। और उसके बाद आपको केवल ना इनके यूआरएल्स की ज़रूरत होती है, बाकी चीज़ों की आपको ज़रूरत होगी नहीं। तो मैं इन सबको डिलीट कर देता हूँ और यहाँ से हम लोग इसको भी डिलीट कर देते हैं एक बार के लिए, ठीक है। केवल हमें यूआरएल्स की ज़रूरत पड़ेगी, that's it, और बाकी चीज़ों की हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये जो आपके यूआरएल्स हैं, जिन जो स्पैमी वेबसाइट्स हैं बेसिकली, क्योंकि इन वेबसाइट्स का जो SPAM Score है वो काफ़ी हाई है, तो आपको क्या करना है, इन वेबसाइट्स का एक डेटाबेस बना लेना है। नॉर्मल आपको टेक्स्ट फाइल बना लेनी है और उसके बाद आपको सीधे पहुंचना है गूगल के डिसअवाउ टूल में, ठीक है। यहाँ पर आप आ जाओ, disavow tool in Google search console आपको यहाँ पर दिख रहा है, इसको आप सेलेक्ट कर लो यहाँ से डिसअवाउ टूल को, और यहाँ से आप अपनी प्रॉपर्टी सेलेक्ट कर लो। तो लेट से मैं अपनी एक प्रॉपर्टी सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर आपको डिसअवाउ लिस्ट जो है वो अपलोड करनी है। और यहाँ पर आने के बाद आपको dot T X T file actually चाहिए जो आपको अपलोड करनी है, जो आपके डोमेन्स हैं, स्पैमी डोमेन्स जो हैं उनको डिसअवाउ करने के लिए। तो यहाँ पर रिक्वायर्ड डिसअवाउ फॉर्मेट भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इस टाइप से आपको यहाँ पर अपने डोमेन्स की जो इन्फॉर्मेशन है उसको यहाँ पर मेंशन करना और उसके बाद उसको यहाँ पर आपको अपलोड कर देना है। फाइन, तो यहाँ पर आप देख लीजिएगा ये सिंपल सा फॉर्मेट है जो आपको समझ में आ जाएगा, इतना टफ फॉर्मेट ये है नहीं। तो गाइज I believe अभी आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि आखिर SPAM Score क्या होता है और ये मॉज के द्वारा बनाई गई एक मेट्रिक है। तो आपको ज़्यादा दिमाग लगाना ही नहीं है, आपको सीधे क्या करना है, जो मॉज का ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन है वो किस तरीके से SPAM Score को कैलकुलेट कर रहा है, अगर आप उसी को प्रॉपरली समझ लेंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें जो है वो क्लियर हो जाएंगी। दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.